नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप लोग उमीद करता हूँ सब खेरी अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में खुस होंगे दोस्तों इंडिया और इंगलेंड के बीज पांच मेचों की टेस्ट रिस चल रही है और दो टेस्ट मेच खतम हो चुके हैं और पहला टेस्ट मेच इंगलेंड जीच जाती है 28 रन से जहां तक मुझे याद है और दूसरा टेस्ट मेच 106 रनों से हमारी भारतिय टीम जीच जाती है और दूसरे टेस्ट मेच में दोरा सतक मारा था यससवी जेसवाल ने पहली इनिंग में और फिर दूसरी इनिंग में हमारे शुब्मन गिल साब ने 109 रनों की पारी खेल दी थी पहले टेस्ट मेच में 100 छंडू रन बनायते हमारे ओली पॉप ने अब हमारे क्यों बोल रहा हूँ देखो जो अच्छा क्रिकेट खेलता है जो अच्छी क्रिकेट खेलता है उसे एडमायर करते है इसलिए वो हमारे है जो भी अच्छे या सच्छे क्रिकेट लवर है उनके सामने कोई बेट्समेन या बोलर अच्छी क्रिकेट खिलता है तो उसे हम एड्मायर करते हैं और मैं उबिद करता हूँ कि आप लोग भी क्वालिटी क्रिकेट को एड्मायर करते होंगे विसे कल ऑस्ट्रेलिया वर्सस पाकिस्तान का सेमी फाइनल ता अंडर 19 वल्ड कप का महाँ पर ऑस्ट्रेलिया ने हरा दिया पाकिस्तान को हाला कि यह बेड्लक भी कह सकते हैं क्योंकि 9 विकेट तो ले लियता है पाकिस्तान ने और बचे कितने ते एक विकेट 16 रन चीए तो ऑस्ट्रेलिया को और ऑस्ट्रेलिया के हाथ में एक विकेट ता खाली हाला कि 16 रन ब के बेट्समेन का बल्ला टच हुआ सर के उपड़ से खाली तो बल्ला टच होके पीछे चोका चले गया 12 रन तो उनके एज लगके चले गए 16 में से तो अलगी रहा है पाकिस्तानी बोईस हाला कि दोस्तो अब तुम बोलोगे कि तुम पाकिस्तान को क्यों सपोट करें मैं नहीं कर रहा पाकिस्तान को लेकिन दोस्तो ये तो 18-18 19 साल के बच्चे ना इनसे हमारी क्या politician है वो जो senior team खेलती है ना उसमें हम comparison कर सकते हैं बोले हम इनको नहीं पसंद करते तो मुहमद रिजवान की तरह प्रोपर एक्टिंग करता है तो क्या कर सकते हैं यार हार गए हाला कि unbitten गई थी मतलब एक भी मेच हारी नहीं थी semi-final में जाने से पहले एक बांगलादेश वाला मुकाबला था नहीं का थोड़ा जो करीब गया था लेकिन वहाँ भी जीत गई थी सभी टीमों को एक तरफा हराया है हमारी इन्डिया ने بھی सभी टीमों को एक तरफा हराया है साउत अफरिका वाला मेच ये भी करीब गया था अंडिया के भी यہा 8 wicket खो दिय थे और target chase करने ही थी इंडिया जब South Africa के खिलाफ South Africa ने 245 का target दिया था 31 run पे 4 हम भी हो गए थे फिर मैंने TV बन कर दी थी मैंने ही देख रहा था मेरा दिल दुखने लग जया था कि इंडिया यहां भी तो नहीं हार जाएगी semi final से भार तो नहीं हो जाएगी जो हमारे साथ हमेशा से परंपरा चलती आ रही है कि हम ICC tournaments में अच्छा करते हैं लेकिन जब nocouts की बात आती है जब semi final और final की बात आती है तो हम चोक कर जाते हैं हार जाते हैं एक तरीके से या चोक कर जाते हैं जो South Africa का नाम है ना चोकर्स वे सब तो मुझे पाकिस्तान का भी बोलना पड़ गा ये भी चोकर्स ही हैं ये 2021 के T20 World Cup में unbeaten गये थे semi final में Australia के खिलाफ आर गए फिर अभी 2022 का T20 World Cup यहां final में गए England के खिलाफ चोक कर गए हार गए उसके बाद अभी Ender 19 World Cup में हार गए उसके पहले अभी 2024 के Asia Cup Ender 19 में semi final में बंगलादेश के खिलाफ आर गए तो चोक तो ये भी करते हैं चोक हम भी करते हैं हाला कि दोस्तों हमारी performance overall अच्छी हम bilateral में अच्छी प्रदर्सन करते हैं bilateral में हमारा प्रदर्सन काफी अच्छा पाकिस्तान का नहीं है पाकिस्तान अभी World Cup में अच्छा प्रदर्सन नहीं कर पाई हम 10 के 10 में जीते World Cup 2023 में 11 हार गए उसके अलवा WTC final में भी गए हम final में हार गए माना उसके बाद अभी Under 19 के final में चले गए उमीद करता हूँ भगवान से दुआ करता हूँ कि हम ये final जीते हैं और Australia से बदला ले यार इन्होंने हमें World Cup 2023 के final में हराया है उसके बाद WTC final में हराया है बदला लेना चाहते हम Australia से तो दोस्तों ये बाते नहीं थी खबर मेरे पस कुछ और थी लेकिन वही बात है जब मैं बात करने लगता हूँ तो रुकता नहीं हूँ क्रिकेट की बाते भरी पड़ी है मेरे अंदर तो करता रहता हूँ लेकिन दोस्तों खबर किये है कि इंडिया वर्सस इंगलेंड की 5 मेचों की टेस्स चल रही है और यहाँ पर तीसरे टेस्ट मेच में और चोतरे टेस्ट मेच में और पांचवे टेस्ट मेच में स्रेय सायर नहीं खेलेंगे अवेलेबल नहीं है उनकी पीट में चोट लग गई है मैं आपको पूरा इसारा करके बाता रहा हूँ या उनकी कमरे में मोच आ गई है स्रेय सहीर नहीं खेलेंगे आखरी के टीन टेस्ट मेंच दो हो चुके हैं उसके पहले इस टेस्ट सिरीज में बहुत कुछ घटरा है यार विराट कोली नहीं खेल रहे हैं उनके फेमिली रीजन से उसके अलावाद पहले टेस्ट मेंच में केल राहूल इंजड हो गए महममस सिराज इंजड हो गए रविंदर जडेजा इंजड हो गए विराट कोली जगा टीम में रज़त पाठितार आ जाते हैं छलो मान लिया केल राहूल और रविंदर जडेजा और मुहम्मद सिराज रविंदर जड़ेजा का मैंने पहले नाम इसलिए नहीं लिया क्योंकि रविंदर जड़ेजा 90% फीट है लेकिन वो 10% का फासला बढ़ भी सकता है अभी 10% ही है चांसेस लेकिन दोस्तों मेरा भी यही मानना है अगर कोई खिलाडी 100% फीट है तो यह आप रिस्क लीजे नितों से खिलाडी को मत खिलाइए क्या पता इंजरी और बढ़ जाए अभी 2024 में इसी साल T20 वर्ल्ड कप है सर पे इसलिए क्या अभी आप रिस्क मत लीजेए उसके अलावा भी तो हमारे पास option है ना कुल्दी प्यादव है रविंद्र जड़ेजा के अलावा हमारे पास वसिंटन सुंदर है तो अकसर पटे ले तो रविंद्र जड़ेजा ना भी खेलेंगे तो चलेगा हाला कि वह बहुत बड़े प्लेयर है महान प्लेयर है उसके लावा आप सिरे सहीर अनफिट हो गए तो कौन आएगा इनकी जगे मेरे साब से सर्फराज खान आएंगे काफी अच्छा प्रदर्सन कर रहे हैं काफी अच्छे बेट्स में ने हाला कि मैंने उनको बल्ले बाजी करते हुए सिर्फ IPL में देखा है मैं आपको सच बता दू हमेने उनको डोमेश्टी क्रिकेट में नहीं देखा है हाला कि सुना भोते है सोसल मीडिया में सर्फराज खान के बारे में हर आए दिन कुछ न कुछ सुनने को मिलता है कि आए सर्फराज खान ने महादोरा सतक मार दिया यहाँ पर ट्रिपल सेंचुरी मार दी सतक मार दिया इंगलेंड ए के खिलाफ या इंगलेंड लाइन्स के खिलाफ इंडिया एक ही और से खेलते हुए सतक मार दिया देड़ सो रन मार दी और काने कित्ते रिकोर्ड ही है अपने नाम कर रहे हैं हर दूसरे तीसरे मेच में घरेलू क्रिकेट में शतक मार देते हैं तो सर्फराज खान का नाम सुनने में आता है अब तो साही तू कि ये सर्फराज खान कब इंडिया के लिए खेलेंगे अब ये स कनफर्म हो गया ना 110 परसंट कनफर्म हो गया कि अब तो सर्फराज खान टीम में आएंगे ही सही तो यह तो सर्फराज खान के लिए ब्लेसिंग है ना तो दोस्तों अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगिए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दो चैनल को कर दो तब तक के लिए बाइबाज जय हिंद।